फ्रेर्स वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको अपने उत्राघन देव भूमी की एक जलक दिखा देता हूँ जो इस प्रिकार से है को कि जदिए हैं झाल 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 कैसे आप लोग आई होप आप सवस्त होंगे मस्त होंगे फ्रेंड्स मैं हूं को पाल बोगना स्वागत है आपका मेरी यूटूब चेनल उत्राखन हिमाले ब्लोग में फ्रेंड्स सुबह के आठ बजगे हैं और हम कर रहे हैं अपने नए ब्लोग के सुरवात इस प्रकार से फ्रेंड्स आज के ब्लोग में हम आपको कुछ खास दिखाने जा रहे हैं और हम जा रहे हैं अभी अपने पेड़ पौदों के साथ उनकी क्या इस्तिती है वो आपको दिखाएंगे तो आप बने रहे हैं और देखते रहे हैं फ्रेंड्स आप मेरे पिछे देख रहे होंग यह मेरा आरो का पेड़ है बिलाईती आरो है और बहुत ही अच्छा यह आरो होता है इसका जो नाम है वो सक्रपारा है सक्रपारा के नाम से इस आरो को जाना जाता है और बहुत ही मिठा होता है और सकल में ऐसा होता है जैसे सेप का छोटा दाना हो तो आप देख सकते हैं इसम क्वाल हमने इस पर मेरच भी की थी कटिंग प्रूनिंग भी की थी और कुछ इससे नई ग्राफ्ट जो साइन होते हैं वह हमने कुछ अपने पुराने आडू के पेड़ में थे जो ठीक ठाक हो गए हैं तो आपको नजदीक से दिखा देता हूं इस आडू के पेड़ में कैसे फल लदेवी हैं आप देख सकते हैं ये जो आडू लगेवे हैं आप देख सकते हैं ये छोटी सी टहिनी है एक महत छोटी सी टहिनी है और इस टहिनी में देखो कितने आडू लगेवे हैं और आडू कुछ इस तरह का है आप देख सकते हैं बिलकुछ चमकिला होता है और ब है ये आप देख सकते हैं पूरा पेड अलू से लदगफißt हो रखा है जहां लगा Button आलू के फल नज़र आ यह यह आप देख सकते हैं यहाँ पर किदर भी आरू है और है और पूरा पेड़ आलू से लदगफ obs रखा यह देख सकते हैं साइज बढ़ रहे हैं इस तरह से और तक्रीबन इसमें मेरा जो अन्वान है इस पर एक कुंटल आरू आने की संभावना है जिस तरह से यह फल लगे वी है अब मैं आपको दूसरा आरू का पेर दिखा रहा हूँ जिसको हम लोकल आरू कहें सकते हैं यह उत्रा अच्छा तो नहीं होता है देखने में लेकिन जब पक जाता है तो काफी मीठा होता है तो जो इस तरह का है उसमें भी काफी फ्रूटिंग हो रक्की है आप देखिए फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यह हमारा लोकल आरू है और यह आरू भी यहां से लुपत होता जा रहा है लेकिन हमने इसकी नर्सरी बना रखी है हम इसको बढ़ाएंगे यह देखने में उत्रा अच्छा तो नहीं होता है लेकिन जब पक जाता है तो बहुत ही मिठा होता है यह देख सकते हैं यह बादाम की तरह होता है और इस पर भी हमने इस बार कटिंग की थी और ग्राफ्ट लगाई थी अच्छे अरू की वह ठीक टाक हो गई है और काफी बड़ा प्रेड़ा इस तरह के मेरे पाद चारपांट प्रेड़ें यहां पर यह आप देख सकते हैं बहुती सुन्दर फ्रूटिंग इस साल औरक की है यह दि ओले न गिरे तो सब ठीक ठाक हो जाएगा फ्रेंड्स अब मैं आपको बता रहा हूँ चुलू का पेड़ जो हमारे यहां उत्राखंड के जो परवतिय छित्रे वहां पे बहुत ज्यादा मात्रा में वुकते हैं और चुलू की भी यहां पर तकरीबन साथ से आठ घराइटियां होती हैं अलग-अलग किसम की यह जो पेड़ में आपको दिखा रहा हूँ यह काफी बड़ा पेड़ है और इसमें भी काफी चुलू लगते हैं यह चुलू का पेड़ है काफी बड़ा पेड़ है और यहां पर अपने आभी यह वुगा हुआ है किसी ने इसको लगाया नहीं है और यह देख सकते हैं इसमें य नारंब हो गए हैं चुलू काफी मात्रा में फ्रोटिंग हो रखी है कि बिल्कुल मैं आपको नज़्दीक से दिखा रहा हूँ इस चुलू की फल है और जब पक जाते हैं तो काफी मीटे होते हैं इनकी चटनी भी बनाई जाती है और जो इनका अंदर का जो गुठली होती है उसे तेल निकाला जाता है जो काफी ठंडा तेल होता है और सरदर दुगेरे में बहुती राम मान होता है तो फ्रेंट्स अब हम अपने घर पे आ गए हैं और यहाँ पे हमारी मिसेज अनिता देवी जी आज कुछ सफाई का काम कर रही थी क्योंकि आज संडे है फ्रद दुकान में लेट में जाना होता है तो देखते हैं वो किस प्रकार का आज काम कर रही हैं तो फ्रेंट्स यह हैं मिसेल अनिता जी और यहाँ पर आप देख सकते हैं यह आज हमारी जो दिवार है ठिक मकान के पीछे यह पत्थर की दिवाल आप देख सकते हैं और इस पर यह जो यह पोदे हैं यह खुरी उगाते हैं यह जगली पोदे होते हैं इसको यहाँ पर अम पत्वों को पत्ते होते हैं इनको अच्छी तरह से इनको कूट के फिर इनका रस होता है यही कटेवे इस्तान पर लगा दिया जाता है तो खून उससे एकदम रुख जाता है यहाँ पर यह बहुताहित में उग गया है इसलिए आज हम गर्मी शुरू होगे हैं तो हमने सोचा कहीं इधर साप और का ज्यादा डर बना रहता है तो इस तरह से यह आज जो धड़ी है उनको साप कर रही है और यह पूरी दिवार में आप देख सकते हैं इस तरह पूरी दिवार में यह होगा हुआ है और क्योंकि इसकी जड़े यह पत्थरों के अंदर तक घुजाती है जर्षा प्रह्तर इसको निकालना बड़ा म्ष्किल होता है तो कम यह फिर हम ने काट है फिर हम काट लेते हैं और हुआ Hee आप देख सकते हैं पूरी दिवार कर यह यह लगा हुआ है वैसे तो अच्छा नग रहा है लेकिन सांप हो गयी रहे हुआ कर भाएक इसको निजिआ जाल रहे हैं यह देख सकते हैं और फिर काट के इस तरह से दिवार साफ हो गई है यह आप देख सकते हैं तो फ्रेंट्स अनिता जी सुबह से काम कर रही है साइद अब ठक गई होंगी अब थोड़ा यहाँ पर जो जाली थी वो मैं काट लेता हूं तो आप देखिए तो फ्रेंट्स इस तरह से मैं यह मैंने द्रांटी लेली हाथ में और उसके बाद मैं यहाँ पर इस तरह से जाड़ी काट रहा हूं आप देख सकते हैं इस तरह से और कटके इस तरह से नीचे गिर गई है आप देख सकते हैं और इस तरह बिल्कुल साब भी हो गया है फ्रेंट्स आप देख सकते हैं ये दिवाल पूरी सब साफ हो गई है और अब थोड़ा इस कोले बेरा हुआ है वो भी हम काट लेंगे और इस तरह से बिल्कुल किलियर हो गई है अब अच्छी भी लग रही है ये देख सकते है तो फ्रेंट्स आज के ब्लोग में इतना ही ब् जरूर जरूर करना तो कल फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक लिए सादर प्रणाम जय उत्रागंट